तो नमस्कार, जय माता दी। हमारे यूट्यूब चैनल पर आपका एक बार फिर से हार्दिक स्वागत है, बहुत बहुत अभिनंदन। और मैं आशा रानी आज आपके लिए बहुत ही ज़बरदस्त टॉपिक लेकर आई हूँ। चैत्र नवरात्रों में आप घर पर तीन चीज़ें लेकर आते हैं तो आप पर माता रानी की असीम कृपा होगी। जी हाँ दोस्तों, आज मैं आपको ऐसी तीन चीज़ें बताऊंगी, अगर आप नवरात्रों के दौरान घर पर ले आते हैं तो आपके पूरे परिवार पर माता रानी की ऐसी असीम कृपा होगी कि जो आपने कभी सोची भी नहीं होगी। आपके सारे दुख दूर हो जाएंगे और आपके घर में धन की कमी नहीं रहेगी। परंतु यह तीन चीज़ें नवरात्रों में ही घर पर लेकर आनी चाहिए और जैसे मैं बताऊंगी उसी प्रकार से रखना है। फिर देखना माता रानी का अपने घर में चमत्कार। उससे पहले आप सभी को नवरात्रों की लख लख बधाई हो। माता रानी आप सभी पर अपनी असीम कृपा बनाए रखे, सारे संसार को मंगलमय करें। आइए जानते हैं वो तीन चीजें क्या है जिसे घर पर लाने से तमाम दुख दूर हो जाते हैं। 25 तारीख दिन बुधवार से चैत्र Navratra शुरू हो रहे हैं। इस दिन आप अपने घर पर माता रानी की नौ स्वरूपों वाली फोटो लेकर आएं, उसे आप अपने पूजा घर में रखें। इससे आपको माता रानी की कृपा आनी शुरू होगी। दूसरी चीज है फटकरी। आप नवरात्रों में फटकरी लेकर आए, आप उसे काले कपड़े में बांधकर अपने मकान के मुख्य दरवाजे पर बांध दें। यह उपाय भी जरूर करें। तीसरा उपाय मोरपंख। आप नवरात्रों के दौरान मोरपंख लेकर आएं और उसे अपने पूजा घर में रख दें। अगर आप नवरात्रों में यह तीन उपाय करते हैं तो आप पर माता रानी की असीम कृपा होगी। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर जरूर करें ताकि किसी और का भी भला हो सके। और कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें। माता रानी आपकी हर मनोकामना पूरी करे। जय माता दोस्तों।